पांडिया स्टोड के अगर मैं बात करें तो आज की एपसोड में तीन बड़ी चीज देखोंगे पहला प्याहां देखोंगे कि यहां पर गौतम और क्रिस यह दोनों का तो मजज़दार सलता ही रहते लेकिन आज गौतम और देव दोनों बैठ के बात करा रहा देव भरकार म भाइच पर पर परसो आपको पता होगा उपर गौतम और रोमेंस करें दिए वह चुप अब क्या होता है उसके सासत वह फॉटो दिखाता है कि हमसा का जो स्टोर है इस चरह होगा वह खुस होता है और उसी टेम रिसीता भी आती हो वाव वह सुन्दे रही है उस टेम कॉल किसका बैंक वाला देव के पास कि आप आप जो लोन के लिए प्लाई की वह नहीं होगा तो तुम यह कर रहे हो कि हो जागा इतना जल्दी तुम जहां अभी तो दो दिन-ती दिन हुआ है तुम्हारे लोन मिल जाएगा इतना इच्छ से सपोर्ट करने की बात होती है तो यह अब तो लून अब कर वाके रहेंगे वह उसको समझाता है देव को समझाता है वह सपोर्ट करने के लिए न तुम इसको क्यों बहुत जरी बात होती है तो दूसरी जगा रिसी साथ कहा बहुत है और आफिस आफिस लोन की बात करते वह एक्टिक हो जाएगा एक्चिली यह जो लोन आर्व होगा किस चैरोे क्यों कि पशचारी जो काकी है यह बैंकि Ent also भूर्ट के सब गर में रिसीत बात में अनिता रहें वाँ से अहको तो बहुत खुस होती है और घर में जाके कौ operateを तक फटो देखे домой मतलब यहां जो घरा के साथ दोस्ती की है वो दोस्ती पस लिखावा के लिए यह जो फॉटो देख लेता है को राधी और राभी उस फॉटो को चला देता है और नेक्स्रम घर मत आना अब क्या हुआ घर में अनिता आती है और रेज़ दे के चले जाते हैं तो वह राधी को लगता है कि हम गौदम पर दोरा डाले तो डाली रहा है तो जा मुझे यह समझ में नहीं आता है धरा का धिमाग सब्सक्राइब उल्टा जलता क्यों है घर का सफ महान है वह सब्सक्राइब लेकिन कोई अगर कुछ बोलता है तो उसका उल्टा ही समझती है हमेशा वह आज भी देखने वाले हो पांड़ा स्टोन में जी हां वीडि अगले वीडियो में जाइन चावार